मैं थक गई हूँ, पक गई हूँ, इरिटेट हो गई हूँ। अरे कोई कब तक सहन करेगा यार, रोज के रोज एक ही चीज, एक ही चीज।
नहीं शांत हो रहा है Jennifer mistry का गुस्सा। Asit Modi के बाद अब मिस्टर भिड़े की लगाई क्लास। हेलो, आप देख रहे हैं फर्स्ट इंडिया, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त रजनी। बता दें, इन दिनों तारक मेहता का उल्टा चश्मा में रोशन भाभी का किरदार निभाने वाली Jennifer mistry का गुस्सा ठंडा होने का नाम नहीं ले रहा है। जी हां, अभी हाल में शो के प्रोड्यूसर Asit Modi पर इन्होंने यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया था। अब इसके बाद उनका गुस्सा मिस्टर भिड़े पर टूटा है। चलिए आपको बताते हैं क्या है पूरा मामला, लेकिन इसके लिए आपको वीडियो के एंड तक बने रहना होगा। वेल, आपको बता दें, इन दिनों Jennifer mistry अपने विवादों को लेकर सुर्खियों में बनी हुई हैं। Asit Modi के बाद अब इनका गुस्सा तारक मेहता का उल्टा चश्मा में मिस्टर भिड़े का रोल निभाने वाले यानी कि Mandar Chandwadkar पर फूटा है। एक इंटरव्यू के दौरान Mandar Chandwadkar ने Jennifer के आरोपों को झूठा बताया था। अब जाकर Jennifer ने उन पर पलटवार करते हुए कहा है कि मंदार खुद एक आदमी है और वो क्या कहेगा, जो भी Asit Modi बोलेगा वो वही करेगा। मेरे एक को स्टार ने मंदार को गाली देते हुए कहा था कि वो तो अपने बयानों से पलट गया। मैंने जवाब में कहा था, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, उन्हें जो करना है वो करेंगे। अभी हाल में ही Jennifer mistry ने अपने Instagram पर एक वीडियो शेयर करके बताया था कि मेरी चुप्पी को मेरी कमजोरी ना समझे। आप भी सुनिए क्या कुछ कहा था Jennifer mistry ने।
चुप्पी को मेरी कमजोरी मत समझना, मैं चुप थी क्योंकि सलीका है मुझमें। खुदा गवाह है कि सच क्या है, खुदा गवाह है कि सच क्या है। याद रख, उसके घर में कोई फर्क नहीं है तुझ में और मुझ में।
वेल, आपको बता दें, Jennifer mistry का जो गुस्सा है वो ठंडा होने का नाम नहीं ले रहा है। अब उनका गुस्सा फूटा है Mandar Chandwadkar पर। जी हाँ, उनका कहना है कि मंदार अपने बयानों से पलट गए, लेकिन इससे उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वो सच्ची हैं और वो हमेशा अपने बयानों पर कायम रहेंगी। वेल, आपको भी अपनी कोई राय देनी है तो हमें कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करके ज़रूर दे सकते हैं। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।